Hey everyone it's Prince here. I hope लोग अच्छे होंगे यार। लास्ट लेक्चर हमने देखा था कि कैसे हम लोग POST मेथड या GET मेथड बना, बनाते हैं, कैसे हम लोग पर्सन का डिटेल को सेव कर रहे थे, उसको फेच कर रहे थे डेटा को, ठीक है। एंड हमने सीखा, सबसे इंपॉर्टेंट क्या सीखा था कि असिंक अवेट क्या होता है। मैंने आपको टास्क भी दिया था सेम चीज़ करने का। मैंने आपको लास्ट लेक्चर में मेन्यू आइटम का स्कीमा बना के दे दिया था। मैंने कहा था कि आप POST मेथड और GET मेथड क्रिएट करोगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको होमवर्क का अपडेट लेने वाला हूँ। आप बताओ कितने लोगों ने इसको कंप्लीट किया यार, सच बताना। मान के चल रहा हूँ आपने किया होगा। अगर मैं आपको कोड दिखाऊँ कि कोड में ये चीज़ कैसे इंप्लीमेंट होगा, तो पर्सन और ये GET मेथड हमने बना बना रखा था, ये मेन्यू का मैंने आपको बनाने के लिए कहा था। I hope बहुत लोगों ने किया होगा। एंड सिंपल था यार, बस स्लैश मेन्यू लगाना था POST मेथड में। डेटा जैसे हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि बॉडी पार्सर के थ्रू रिक्वेस्ट और बॉडी में आएगा, और हम लोग न्यू आइटम करके एक नया ऑब्जेक्ट बनाए हैं जो कि है रेप्लिका किसका, मेन्यू आइटम का। और मेन्यू आइटम हम लोगों ने यहाँ मेन्यू जो स्कीमा है वो डिसाइड कर रखा है, ठीक है। नाउ फिर हम लोग उसको सेव करेंगे। और ये असिंक का वेट क्यों, बिकॉज हो सकता है ये एक डेटा में सेव करने में हो सकता है समय लग जाए, तो उसके लिए हम लोग वेट कर रहे हैं। जाओ finally we get a response. After getting a response we will console कि हाँ डेटा सेव हो चुका, और एज अ रिस्पॉन्स हम लोग जो भी डेटा सेव हुआ उसको हम लोग सेंड कर देंगे। पक्का, किसी को कोई दिक्कत? सेम GET मेथड के लिए मैंने किया था। GET मेथड में भी सेम यार, हम लोग इस बार सिर्फ डेटा दे रहे हैं तो POST नहीं होगा, GET होगा, ठीक है। नाउ अब हो सकता है डेटाबेस ऑपरेशन में समय कुछ समय लग सकता है, इसलिए असिंक का वेट का यूज़ किया हम लोगों ने, डेटा फैच किया और डेटा सेंड कर दिया। मैंने सैंपल के तौर पर कुछ डेटा आपके लिए बना के रखा हुआ था। सी मेनू आइटम्स में जब मैं गया, मैंने कुछ कुछ डेटा आपको ऐड कर रखा है, इंग्रेडिएंट्स ये सारे डेटा था, ठीक है। एंड uh, या मैंने करीबन पाँच छः रिकॉर्ड यहाँ पे सेव कर रखा है ऑलरेडी, और पीपल्स का भी मैंने सात रिकॉर्ड यहाँ पे सेव कर रखा है, ठीक है। यहाँ पे आप रिफ्रेश करोगे तो आपको दिखेगा। ऑल्दो ये मेरे लोकल में है तो आपको ये रिकॉर्ड नहीं दिखेगा, आपको खुद से वाया पोस्टमैन एक एक करके रिकॉर्ड को सेव करना पड़ेगा। सी अगर मैं पोस्ट में हूँ, अगर मैं यहाँ पे मेन्यू करूँ तो आपको मेन्यू का डेटा यहाँ पे सेंड करना पड़ेगा। पोस्ट करोगे डेटा सेव हो जाएगा। प्लीज़ आप बताना कितने लोगों से नहीं हुआ, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टास्क था यार। And literally I am expecting कि आपसे ये टास्क होना चाहिए। इतना भी टफ नहीं था जितना आपको अभी तक, अगर आपने अच्छे से सब कुछ कंप्लीट करते हुए चला होगा ना, आपने फॉलो किया होगा, आपसे हो गया होगा। अब हम लोगों ने मेन्यू आइटम के लिए भी सेव कर लिया और GET कर लिया, मतलब कि अब हम लोग मेन्यू आइटम को स्लैश मेन्यू करके फाइंड भी कर सकते हैं। जिससी जैसे कि मेरा सर्वर यहाँ पे अप है, ठीक है। जब मेरा सर्वर अप है तो मैं क्या करता, लोकल होस्ट स्लैश मेन्यू करता, तो जितने भी मैंने आइटम सेव कर रखे हैं वो आपको यहाँ पे सारे के सारे आइटम्स यहाँ पे दिख जाएंगे। सी सेम हम लोग इसी इसी एंड पॉइंट पे अगर हम लोग POST मेथड पे कोई अगर डेटा सेंड कर रहे हैं, ठीक है, क्लाइंट अगर सेंड कर रहा है तो वो मेन्यू को सेव भी कर लेगा। ये सारे डेटा मैंने सेव कर रखा है, आप बोलोगे तो ये डेटा मैं आपको सेंड भी कर दूंगा, ठीक है। चलो जी, बहुत बढ़िया। अब देखो कंपनीज में ना काम कैसे होता है। कंपनीज में पहले जब भी कोई एंड पॉइंट बनता है तो ऐसे नहीं होता है कि हम लोग एंड पॉइंट बनाते चले गए, जो यूज़ में आया रख लिया, जो नहीं आया उसको डिलीट कर दिया। प्रॉपर किसी भी प्रोजेक्ट को स्टार्ट करने से पहले हम लोग एंड पॉइंट डिसाइड करते हैं कि हम लोग अल्टीमेटली बनाने क्या वाले हैं, ठीक है। तो उसके लिए बहुत सारे टूल्स होते हैं यार, जहाँ डायग्रामेटिकली आप इसको व्यू कर सकते हो। यहाँ मैंने जैसे बना रखा है, आप इसको जूम करके देखोगे तो आपको उतना क्लियर नहीं दिखेगा, इसलिए मैंने यहाँ लिंक भी दे रखा है। ठीक, ऐसे बहुत सारे एप्लीकेशंस होते हैं, उसमें से एक है ड्रॉ डॉट आई ओ। यहाँ पे जब आपको यहाँ पे ओपन करना है और डायग्राम डॉट नेट के थ्रू इसको ओपन करना है, ठीक है। ये डायग्राम डॉट नेट का एक प्लेटफॉर्म है जिसमें कि आप डायग्राम बना के विजुअलाइज कर सकते हो कि अल्टीमेटली हम कौन सा एपीआई बनाने वाले हैं। सी, जैसे यहाँ मैंने पर्सन का क्रेड एपीआई बनाया, ये पर्सन है, ठीक है। क्रेड मतलब कि सी आर यू डी मतलब कि क्रिएट, ठीक है। तो क्रिएट क्या करेगा, एक रिकॉर्ड क्रिएट करेगा। तो स्लैश पर्सन पे अगर हम लोग ये डेटा सेंड करेंगे, ठीक है, तो हमारा डेटा सेव हो जाएगा। यही हमने अभी तक एंड पॉइंट बनाया है। और सेम यहाँ पे इनम ये क्या डिसाइड किया, एक मैंने छोटा सा नोट्स बना रखा है यहाँ पे कि सेफ वेटर मैनेजर, इनम में यही तीन चीज़ें होंगी, ठीक है। सेम उसी तरह मैंने यहाँ पे रीड में इस तरह से एंड पॉइंट बना रखा है, अपडेट में एंड पॉइंट बना रखा है, डिलीट में एंड पॉइंट बना रखा है। अभी आपको हो सकता है ये एंड पॉइंट समझ में ना आए, बट दस मिनट बाद समझ में आने लगेगा। मैं बस आपको ये सीट शेयर कर रहा था, दिखाना चाह रहा था कैसे हम लोग किसी भी डायग्राम को बनाते हैं, ठीक ठीक है। हो सकता है इस डायग्राम, इस सीट को ओपन करने के लिए, इस डायग्राम को ओपन करने के लिए आपको इसमें अकाउंट बनाना पड़े, तो फ्री ऑफ कॉस्ट है, बना लेना, कोई इशू नहीं है। इन फ्यूचर ये काफ़ी काम आता है, इनफैक्ट काफ़ी सारी और इस पर वर्क करती है कि ड्रॉ डॉट आई ओ इसको कहते हैं। इससे पहले हम लोग जनरली एंड पॉइंट बनाते हैं, डिस्कस करते हैं कि क्या क्या एंड पॉइंट हमारा होने वाला है, रीड ऑपरेशन क्या करेगा, रीड रिकॉर्ड फ्रॉम डेटाबेस करेगा, ये सारे एंड पॉइंट्स अभी हम लोग सीखेंगे, तुरंत भर में सीखेंगे। तो बस यहाँ तक मैं समझा दिया कि अपन यही चीज़ फॉलो करके पर्सन और मेन्यू का एंड पॉइंट्स बनाने वाले, जो मैंने आपको पहले भी डिस्कस कर दिया, ये हमारा प्लान में, ठीक है। और अभी तक हमने क्या क्या बना रखा है, स्लैश पर्सन जो कि POST मेथड है, स्लैश पर्सन जो कि GET मेथड है, जो सारे पर्सन्स का डेटा आपको रिट्रीव करके देगा। ये तीन हमारा पेंडिंग है और इधर का, और ये दो आपने खुद से बनाया जिन लोगों ने होमवर्क किया होगा। स्लैश मेन्यू पे हिट करने पे POST मेथड के थ्रू आपका डेटा सेव हो रहा होगा मेन्यू आइटम का, और स्लैश मेन्यू पे हिट करने पे GET मेथड से आपको सारा मेन्यूज़ का लिस्ट मिल रहा होगा, जैसे मैंने आपको यहाँ पे करके दिखाया, ठीक है। चलो अब हम आगे का एपीआईज या एंड पॉइंट्स बनाते हैं। उससे पहले एक चीज़ समझो, पैरामीटराइज्ड एपीआई कॉल ये क्या होता है अभी हम लोग सीखेंगे यहाँ पे। जैसे कि अगर आपको कहा, अभी अगर मैं आपको यहाँ पे पोस्टमैन में जाता हूँ, GET मेथड पे आया, मैंने स्लैश पर्सन पे हिट किया, तो जितना भी हमारे पर्सन में डेटा है वो सारा डेटा मिल गया, ठीक है। कि आइदर वो मैनेजर हो, वेटर हो, शेफ हो, नो मैटर व्हाट, जितना भी पर्सन है सब डेटा इस एंड पॉइंट पे मिल गया, ठीक है। अगर मेरा मन कर रहा है कि मैं स्लैश शेफ कॉल करूँ, ठीक है, आफ्टर पर्सन स्लैश शेफ, ठीक है, तो क्या हमें ये डेटा मिलेगा? इसका क्या मतलब है? देखो ये वेल अंडरस्टूड यूआरएल है कि मतलब कि हमें सिर्फ शेफ का सारा पर्सन का डिटेल ला के दो जो सिर्फ शेफ है, ठीक है। तो ये हमारा एंड पॉइंट डिफाइन नहीं है। अच्छा चलो ठीक है, शेफ ना बोल के कोई बोल दिया वेटर ला के दो, वेटर भी डिफाइन नहीं है। या चलो कोई बोल दिया मैनेजर ला के दो, तो मैनेजर भी डिफाइंड नहीं है। तो क्या हम एक एक करके सबको डिफाइन करते चलें? ये सारे एंड पॉइंट्स हमें बनाना पड़ेगा, तो ये गलत है। अल्टीमेटली ये सारे किस कैटेगरी पे डिफाइन हो रहे हैं? वर्क टाइप, कि इनका वर्क टाइप क्या है। हम चाह रहे हैं कि हम वर्क जो जो जिन जिन पर्सन का जो जो भी वर्क है, हम उस वर्क के अकॉर्डिंग हम सारा पर्सन का डिटेल फाइंड कर पाएँ। ये हमारा एक्सपेक्टेशन है, बहुत बढ़िया। तो लेकिन इस तरह से इतने सारे एंड पॉइंट बनाना ये बहुत बेटर मेथड नहीं है, ये सही तरीका नहीं है, ठीक है। हो सकता है कल के डेट में दस रोल आ जाए, सब मैनेजर आ जाए, हेड मैनेजर आ जाए, ऑनर आ जाए, तो हम एक एक करके हर बार एंड पॉइंट तो नहीं बनाते चलेंगे ना। तो इसके लिए तरीका क्या है, पैरामीटराइज्ड यूआरएल, ठीक है। मतलब कि हम लोग यूआरएल में पैरामीटर पास करते हैं। ये कैसे करते हैं, सी इसको बनाने का तरीका ऐसा होता है कि हमने पर्सन कोलोन वर्क इसको इस तरह से बनाया। सी जैसे कि अब मैं बताता हूँ यहाँ बना के आपको, मैंने बोला app dot get, get method क्यों, बिकॉज हम लोग को डेटा चाहिए, आइदर वो शेफ का हो, वेटर का हो, या ऑनर का हो, या मैनेजर का हो। मैंने बोला स्लैश पर्सन, ठीक है, स्लैश कोलोन वर्क। ये कोलोन क्यों लगाया, ये कोलोन लगाने से ये वेरिएबल बन गया कि वर्क में कुछ भी हो सकता है, वर्क में हो सकता है, इसमें इसको नाम दे दूं वर्क टाइप, ठीक है, या आप इसका नाम कुछ भी दे सकते हो। आप इसका एक वेरिएबल बना रहे हैं हम लोग प्रिंस, कुछ भी हम लोग दे सकते थे, ठीक है, ये आपके ऊपर है, ठीक है। मैंने नाम दिया वर्क टाइप कि वर्क का टाइप क्या है इनका, ठीक है, slash what is a response request comma response, ठीक है। इस यूआरएल पे कोई हिट करेगा इस तरह से तो हम लोग डेटा ला के इसको देंगे, ठीक है। चलो जी बहुत बढ़िया। अभी डेटा कैसे ला के देंगे, सबसे पहले ये वर्क टाइप हम लोग को फेच करना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ डिफाइन किया const work type is equal to request dot, ये एक तरह का पैरामीटर है इसलिए पैराम्स डॉट, ये वेरिएबल का नाम क्या है, वर्क टाइप। ये है हमारा पूरा का पूरा गेम, ठीक है। मतलब कि वर्क टाइप में हमने फेच कर लिया कि जो यूज़र, जो क्लाइंट भेज रहा है, जो कौन सा यूआरएल पे भेज रहा है। अभी तक तो हमारा यूआरएल फिक्स था, चेंज नहीं हुआ, slash menu slash menu slash person, ठीक है। बट हमने यहाँ पैरामीटर डाल दिया कि अब पैरामीटर चेंज होते जाएगा तो यूआरएल भी चेंज होते जाएगा। और पैरामीटर हमने क्या बोला कि जो भी पैरामीटर उसका वेरिएबल का नाम क्या दिया, वर्क टाइप, ठीक है। एंड यहाँ वर्क टाइप हमने डिफाइन कर लिया। चलो अब हम लोग यहाँ पे एक वैलिडेशन लगा सकते हैं क्या? वैलिडेशन मतलब छोटा सा चेक। अब कल के डेट में हो सकता है वर्क टाइप में किसी ने पास कर दिया डॉग, तो डॉग तो ऐसा नहीं ना कुछ भी इंसान पास करते जाएगा, तो ऐसे हम लोग नहीं करते हैं। हम लोग थोड़ा यहाँ वैलिडेशन लगाते हैं। वैलिडेशन क्या लगाते हैं, if work type is equal to what, chef होना चाहिए, या फिर व्हाट आई से मैनेजर होना चाहिए, या फिर वेटर होना चाहिए। यही तीन होना चाहिए, इसके अलावा और कुछ नहीं होना चाहिए, तभी हम लोग आगे बढ़ेंगे, वरना नहीं बढ़ेंगे। क्योंकि हम क्यों अननेसेसरी अपने सर्वर को तंग करें बिना मतलब का। हो सकता है कोई डॉग के लिए पास कर रहा हो, क्योंकि आगे डीबी ऑपरेशन परफॉर्म होगा ना, डेटाबेस ऑपरेशन में हम सर्च कर रहे होंगे बैठ के कि क्या वर्क टाइप, वो सारे पर्सन का रिकॉर्ड ला के दो जिसका वर्क टाइप डॉग है। मान लो किसी यूज़र ने बदमाशी कर रहा, कोई जानबूझ के चेंज करना चाह रहा, डॉग है या बेड है या पेन है व्हाट एवर, तो हम डीबी ऑपरेशंस में बार बार हिट क्यों करें, इससे पहले ही वैलिडेशन लगा देते हैं ना कि ये तीनों होगा तभी हम आगे परफॉर्म करेंगे, वरना हम बाहर निकल जाएंगे, बोल देंगे कि भैया दिस इज़ इनवैलिड। तो हम क्या करते हैं, लेकिन उससे पहले याद करो मैंने सब कुछ बताया था आपको कि ये सारा ऑपरेशन हम लोग करेंगे किसके अंदर, ट्राई के अंदर एंड कैच के अंदर, ठीक है, C A T C H catch error, ठीक है। अब इसके अंदर पेस्ट कर दिया मैंने फिर से। अब आते हैं इसके बाहर एल्स, अगर लेट सपोज ये वर्क टाइप ये तीनों के अलावा हुआ तो हम सिंपल सिंपल रिस्पॉन्स सेंड कर देंगे स्टेटस 404, और इसमें एरर क्या सेंड करेंगे, इनवैलिड वर्क टाइप, सिंपल, मस्त, ये हो गया हमारा। अब इससे पहले आप चलो यहाँ पे लॉग भी करा दे, लॉग नहीं भी करवा क्या ही मतलब है यार, ठीक है, रहने देते हैं इस पर, ठीक है। चलो अब इस पे आते हैं। अब इसके अंदर परफॉर्म करना है। हाँ जी, जो हम वैलिड चाह रहे थे, सेफ, मैनेजर या वेटर, ये हमें मिल गया। यही यही तीनों में से हमें डेटा ला के देना है। अब हम डीबी ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे। अब डीबी ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे तो हो सकता है टाइम लग जाए, इसलिए मैंने यहाँ पे असिंक लगा दिया। कोई दिक्कत किया नहीं, कोई दिक्कत नहीं। अब मैंने यहाँ पे बोला सी, मैंने क्या बोला, चलो कॉल करते हैं, const response is equal to await menu item नहीं होगा, यहाँ पर्सन होगा, बिकॉज हम पर्सन चाह रहे हैं, राइट। तो पर्सन डॉट फाइंड, ठीक है, और यहाँ पैरामीटर पास करेंगे वर्क। हमने यहाँ पे क्या फील्ड डिफाइन कर रखा है, सी, जब आप आओगे पर्सन पे तो आपको दिखेगा यहाँ वर्क डिफाइन कर रखा है हमने, तो वर्क में हम पास कर रहे हैं व्हाट, वर्क टाइप। अगर ये इसको मिल गया, ठीक है, तो ये क्या रिटर्न करेगा, console dot log response fetched, ठीक है, एंड रिस्पॉन्स डॉट स्टेटस 200 और रिस्पॉन्स सेंड कर देगा। डन। कोई दिक्कत यहाँ तक पहले आप ये बताओ। और कैश का तो सिंपल है यार, ये same same as it is पूरा का पूरा पेस्ट होगा यहाँ पे। अगर लेट सपोज इस बीच में कुछ भी एरर आ जाता है तो कंसोल कर देंगे एरर को और रिस्पॉन्स डॉट स्टेटस 500 सेंड करके, स्टेटस 500 कोड सेंड करके एरर सेंड कर देंगे, internal server error. I hope यहाँ तक कोड समझने में किसी को कोई दिक्कत नहीं होगा। मैंने कुछ नहीं किया यार, मैंने बस आपको बोला कि वर्क टाइप पहले ही चेक कर लो। लेट सपोज अगर ये चेक नहीं कर रहे होते ना, तो वट एवर क्लाइंट जो, देखो हम लोग को थोड़ा सिक्योरिटी पर्पज से भी सोचना पड़ता है। हम लोग हर बार कोई भी डेटा के लिए डीबी ऑपरेशन कॉल नहीं कर सकते कि वर्क टाइप फाइंड करने बैठ गया, डॉग है कि नहीं, पेन है कि नहीं, क्यों चेंज करना, पहले ही चेक कर लो ना। जब हमारे पास ये लिमिटेड है कि सेफ होगा या मैनेजर होगा या वेटर होगा, तभी हम लोग आगे बढ़ेंगे। अगर ऐसा नहीं हुआ तो हम रिस्पॉन्स सेंड कर देंगे कि इनवैलिड वर्क टाइप, ठीक है। चलो इसको टेस्ट करते हैं। सर्वर हमारा रन अप है, हाँ जी अप है। अब मैं इस पर आया, स्लैश मैनेजर पर हिट किया तो हमें डेटा मिला, हाँ जी डेटा मिला। देखो ये अब हम लोगों को वही डेटा मिला जो सिर्फ मैनेजर है, ये रहा मैनेजर, ये रहा manager. Let suppose chef search करते हैं, सेफ सर्च किया, सिर्फ सेफ मिल गया। लेट सपोज पेन सर्च करते हैं तो पेन में हमें मिल गया इनवैलिड वर्क टाइप। क्यों? बिकॉज ये पहले ही हम लोग को सेंड कर दिया कि भैया ये एल्स कंडीशन में लाई कर गया, और देखो स्टेटस को 404 आया होगा, सी 404 नॉट फाउंड, 404 नॉट फाउंड का स्टेटस कोड होता है। देखो इस तरह से कुछ ना कुछ स्टेटस कोड डालने से क्या होता है ना, बहुत बार स्टेटस कोड से रिस्पॉन्स समझ में आ जाता है, ठीक है। तो स्टेटस कोड ये सारे वेल नॉन स्टेटस कोड है, 404 not found, 500 internal server error, 200 submit okay, ठीक है। तो इस तरह से status code is a best is a good practice कि हम लोग साथ में रिस्पॉन्स तो स्टेटस कोड भी सेंड करें। नॉट फाउंड मतलब कि हमें ये इनवैलिड वर्क टाइप है तो हम लोग को नहीं मिला ऐसा, ठीक है। तो ये समझ में आ गया कि पैरामीटराइज्ड वर्क टाइप के अकॉर्डिंग हम लोग कैसे भेज रहे हैं। हर बार हम लोग को बनाने की ज़रूरत नहीं है कि हम लोग वर्क वर्क डालेंगे तो इनवैलिड आ गया, सेफ डाल देंगे तो डेटा मिल जाएगा, ठीक है। एंड वेटर डालेंगे तो व्हाट आई से वेटर, वेटर भी हम लोग को मिल गया। कुछ भी चेंज कर दोगे तो नहीं मिलेगा, क्यों? बिकॉज हम लोग ने डिफाइंड पहले ही कर रखा है।
समझ में आ रहा है ये सारी चीज़ें? बहुत बढ़िया। पैरामीटराइज्ड काम समझ में आ गया। अब एक चीज़ समझो, express router, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। अगेन लास्ट स्ट्रक्चर में हमारा इंपॉर्टेंट क्या था, असिंक अवेट, सेम यहाँ पे router है, ठीक है। अब एक चीज़ देखो, ये हमारा server dot J S file है, ठीक है। इसमें कितने सारे ए पी आईज आ गए, POST मेथड आ गया पर्सन का, GET मेथड आ गया पर्सन का, राइट, POST मेथड मेन्यू का आ गया, GET मेथड मेन्यू का आ गया, एक पैरामीटराइज्ड कॉल आ गया पर्सन का, ठीक है। तो ये सारा कुछ सर्वर फाइल में तो यार बहुत हेक्टिक हो जाएगा। This is literally bad practice to write end points, ठीक है। उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं express router. देखो इसको ऐसा समझो ना कि पर्सन हमारा एक तरह का कलेक्शन है, उस पर हमने क्रड ऑपरेशन लगाया, मेन्यू आइटम एक तरह का कलेक्शन है, उस पर हमने क्रड ऑपरेशन लगाया। सबको एक फाइल में ना रख के हम लोग थोड़ा फाइल को अच्छे से ऑर्गेनाइज करेंगे। इसका बेनिफिट क्या है, क्योंकि ये काफ़ी बैड एक्सपीरियंस है यार, और कोड रीडेबिलिटी और कोड हैंडलिंग तो सबसे ख़राब है इसमें। आप एक फाइल में कितने सारे एंड पॉइंट, हम लोग बहुत एंड पॉइंट्स बनाते हैं, ठीक है। हम लोग किसी भी एप्लीकेशन में इन जनरल बता रहा हूँ, दस तो हम ऐसा ही बना ले रहे हैं। मैं अगर पर्सन के पाँच और मेन्यू के पाँच, ठीक है। अगर आप यहाँ देखोगे मैंने यहाँ बना रखा है, पाँच एंड पॉइंट मैंने पर्सन के बनाए हैं और पाँच एंड पॉइंट मैंने मेन्यूज़ के बनाए, ठीक है। तो ऐसे हैंडल हम लोग नहीं कर सकते, तो दस तो हमने खुद ने बना दिया। सोचो एक लार्ज एप्लीकेशन में कितना सारे एंड पॉइंट्स होते होंगे। तो इसको इस तरह से मैनेज नहीं करते, उसको मैनेज करने के लिए आता है express router. Express router एक तरीका है जिसके थ्रू हम लोग कोड को अच्छे से ऑर्गेनाइज करते हैं और राउट हैंडलिंग को मैनेज करते हैं, ठीक है। express js ही फीचर प्रोवाइड करता है राउटर का। So let's create a separate file और हम लोग उसको कहते हैं राउट्स, ठीक है। तो एक फोल्डर बनाते हैं, जैसे मॉडल्स का बनाया उसी तरह एक फोल्डर बनाते हैं, what I say routes, R O U T S, routes. Routes के अंदर मैंने एक फाइल बनाया, what I say person routes dot J S, ठीक है। अब ऐसा समझो कि express router ने एक तरह का ट्रैफिक कॉप है, उसको पता है कि सर्वर को जो ट्रैफिक आ रहा है, सर्वर पे जो एंड पॉइंट लोग हिट कर रहे हैं उसको कहाँ भेजना है, उसको पता है, ठीक है। और express router वही मैनेज करता है यार, हेल्प करता है एंड पॉइंट्स को मैनेज करने के लिए। और इसको यूज़ कैसे करते हैं, सी सबसे पहले तो इसको, इसको express चाहिए होगा, तो express मैंने यहाँ इंपोर्ट कर दिया इस पर्सन के अंदर, ठीक है। express तो बेसिक क्राइटेरिया है हर चीज़ के लिए, और express router जो फंक्शन है उसको मैंने सेव कर लिया राउटर नाम के वेरिएबल में। चलो अब हम लोग लिखेंगे राउटर डॉट GET. अब ऐसा समझो ना, इसको ऐसे समझते, चलो यहाँ पे जो हमारा पर्सन है, जो POST मेथड है, उसको मैंने यहाँ कट किया, यहाँ पे पर्सन राउट्स में पेस्ट किया। अब ऐप ना हो कि ये हमारा हो गया राउटर, ठीक है। अब एक चीज़ समझो, ये पर्सन, चलो इसको बाद में समझाता हूँ। चलो अब हमारा नेक्स्ट क्या है, पर्सन का GET मेथड हैंडल करना है। मैं यहाँ पे आया, मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया GET, ठीक है, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं। चलो अब नेक्स्ट हमारा क्या है, मेन्यू रहने देते हैं, और ये हमारा आ गया वर्क टाइप, इसको कट किया, यहाँ आया पर्सन राउट्स पे आए और इसको पेस्ट कर दिए। तो हमारे अब देखो फ़ायदा क्या हो गया, सर्वर डॉट जे एस में सिर्फ अभी मेन्यू का बच गया। तो पहले मैं आपको एक रन करके दिखाता हूँ, फिर आपको दिखाऊंगा कि कैसे पर्सन का एक बार रन करके दिखाता कि पर्सन राउट्स के थ्रू कैसे चीज़ें वर्क कर रही है। फिर तुरंत भर में हम लोग हम लोग साथ ही साथ आप भी बनाना, मैं भी बनाऊंगा, मेन्यू आइटम का भी हम लोग साथ साथ बना लेंगे, ठीक है।
चलो जी, बहुत बढ़िया। अब कैसे हमारा मैनेज हो गया कि राउटर को ये ऐप ना हो के यहाँ राउटर होगा, router dot get, router dot get, ठीक है। और इस राउटर को हम लोग एक्सपोर्ट कर लेंगे। सी यहाँ पे हम लोग इस, ये तरीका ही है इस तरह से हम लोग सब जगह ऐसे ही मैनेज करते हैं। राउटर डॉट एक्सपोर्ट राउटर, इस राउटर को हमने क्या किया, एक्सपोर्ट कर दिया। अब राउटर डॉट पोस्ट डिफाइन है slash person, router dot get defined है slash person, router dot get defined है स्लैश पर्सन वर्क टाइप, ठीक है। अब इस राउटर को हमने एक्सपोर्ट कर दिया, बहुत बढ़िया। चलो अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, इसके पहले मैं यहाँ पे कर रहा, अब हमारा राउटर चाहिए हमें बेसिकली। यहाँ पे सर्वर फाइल में हमने यहाँ से जो पर्सन राउटर डॉट जे एस को हमने जो एक्सपोर्ट किया, सर्वर में इंपोर्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ मैंने किया const person routes is equal to what I say require, ये आएगा आपका router routes dot person routes. कोई दिक्कत यहाँ तक? कोई दिक्कत नहीं। अब हम इसको करेंगे app dot use what I say slash nothing person routes, that's it. अब देखो काफ़ी आसान था यार, समझो मैंने क्या किया, पर्सन राउट्स मैंने क्या किया, एक राउटर नाम का वेरिएबल यहाँ पे डिफाइन किया जो कि फंक्शन है express का ही, ठीक है, जो मैनेज करता है राउट्स को, मतलब डिफरेंट डिफरेंट एंड पॉइंट्स को। ये सारे फाइल्स को हमने यहाँ पे ऑर्गेनाइज कर दिया। इसमें सिर्फ पर्सन का रिलेटेड एंड पॉइंट्स है, पर्सन का रिलेटेड पोस्ट है, मेथड है, पर्सन के रिलेटेड गेट मेथड है, पर्सन के रिलेटेड दूसरा गेट मेथड है जो कि डिफाइन कर रहा है, जो कि फिल्टर आउट करके देगा वो सारे पर्सन का डिटेल जिसका वर्क टाइप हम लोग देंगे, चाहे अगर वो शेफ हो, चाहे वेटर हो, चाहे मैनेजर हो। और हमने इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर दिया राउटर को। सर्वर फाइल में हमने क्या किया, इंपोर्ट किया पर्सन राउट्स को इस तरह से एंड यूज़ किया app dot use slash person routes. अब देखो मैं आपको एक चीज़ समझाना चाहूँगा ना कि यहाँ पे पर्सन हर जगह कॉमन है, पर्सन पर्सन पर्सन। इस पर्सन को हम लोग क्या करेंगे, डिलीट करेंगे, ठीक है। इस पर्सन को हम लोग करेंगे डिलीट, यहाँ पे करेंगे डिलीट। तो अब हम लोग क्या करेंगे, डिलीट करने के बाद इस सर्वर में यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पर्सन कॉमन कर देंगे। तो अब जो अल्टीमेटली एंड पॉइंट बनेगा वो क्या करेगा, पहले एंड पॉइंट अभी वही रहा, लोग क्या करेगा स्लैश पर्सन और स्लैश पर्सन पर अगर हिट करेगा तो ये स्लैश पर्सन इसको मिल गया। अब ये किस पे जाएगा, पर्सन राउट्स पे। फिर वो देखेगा कि वो गेट मेथड है क्या कि पोस्ट मेथड है। गेट मेथड है, हाँ जी, तो गेट पे स्लैश पे नॉर्मल है, तो ये सारा डेटा ला के दे देगा। अब मैं क्या कर रहा है, इसको हिट कर रहा पोस्टमैन पे, मैं आया हिट किया तो इंटरनल सर्वर एरर। इसका रीज़न क्या है, चलो इसका रीज़न देखते हैं। देखो हर चीज़ ना लॉग हो जाता है। Person is not defined, person defined नहीं है कहाँ, पर्सन राउट्स वाले फाइल में लाइन नंबर 27 पे। चलो तो पर्सन राउट्स पे आ गए, लाइन नंबर 27 पे है, 27 पे है, तो हमें पता चल रहा है 27, 27, 27 कि ये पर्सन डिफाइन नहीं है। बट ऑब्वियस है यार, ये पर्सन हमारा मॉडल है जो हमने सर्वर में एक्सपोर्ट कर रखा था। अब इसे हम यहाँ एक्सपोर्ट करेंगे, तो यहाँ पे आ गए, इसे कट किया, यहाँ पे आ गए, एंड ये मॉडल्स दो फाइल पीछे है, राइट, तो सॉरी ऐसा। तो हमें पर्सन एक्सपोर्ट कर दिया। अब हम क्या करते हैं, हिट करते हैं, डेटा मिल गया। अब हम क्या करते हैं, स्लैश पर्सन ना करके सेव कर देते हैं, सेव का डेटा मिल गया। सेम आप पोस्ट पे जाओगे और स्लैश अगर पर्सन पे अगर डेटा हिट करोगे, जैसे कि मैं नाम देता हूँ यहाँ पे और व्हाट आई से मनीष, ठीक है, और यहाँ कर दिया मनीष, ठीक है। अब ये डेटा हमारे पास डेफिनेटली नहीं होगा, देख लो डेटा ऑफ कोर्स नहीं होगा यार, मनीष का डेटा नहीं होगा। पीपल्स में आते हैं, यहाँ अगर मैंने सर्च किया आप कहीं भी देख लोगे तो आपको मनीष का डेटा नहीं मिलेगा, ये नया नाम है। मैंने क्या किया, हिट किया तो डेटा सेव हो गया। सेव हुआ कि नहीं हुआ, हिट किया, हाँ डेटा सेव हो गया, मनीष अग्रवाल, ठीक है। अब मैं इसको हिट करता हूँ तो यहाँ देखो रिकॉर्ड जो सेवन दिखा रहा है, रिफ्रेश करोगे तो एट दिखेगा, सबसे लास्ट में आपको दिखेगा मनीष अग्रवाल, सेव हो गया। चलो जी, कोई प्रॉब्लम आपको यहाँ तक? कोई प्रॉब्लम नहीं। सेम हम लोग काम करेंगे यार, यहाँ पे मेन्यू राउट्स बना लेंगे। पर्सन को हटाओ, सर्वर को हटाओ, अब इसको आते हैं यहाँ पे मेन्यू राउट्स, राइट। यहाँ पे एक नया फाइल बनाया मेन्यू राउट्स, आप लोग भी मेरे साथ साथ बनाते चलो, तुरंत भर में आपका भी हो जाएगा। मेन्यू राउट्स हमने बनाया तो तभी मज़ा भी आएगा सीखने में, ठीक है। और यहाँ पे आया मैंने इसे, ये दो चीज़ तो हमें चाहिए ही चाहिए होगा, ठीक है। और हमें सर्वर से क्या एक्सप्रेस वो लेना पड़ेगा, मेन्यू आइटम लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे आ गया मेन्यू आइटम, इसको मेन्यू आइटम कर देते हैं, मेन्यू आइटम राउट्स। तो इसको रीनेम कर देते हैं फाइल को, कहाँ गया मेन्यू आइटम राउट्स, ठीक है। चलो जी, तो अब यहाँ पे ये दो फाइल पीछे, तो फाइल देखना पड़ेगा ना कि मेन्यू आइटम एग्जैक्टली है कहाँ पे, इसलिए अब यहाँ सर्वर पे आते हैं, इस दोनों को, ये जो दोनों मेन्यू आइटम है इसको यहाँ से कट किया, ठीक है, और मेन्यू आइटम में पेस्ट कर दिया। पर्सन पे आया, एक्सपोर्ट भी करना पड़ेगा राउटर को, तो एक्सपोर्ट भी कर देंगे जी। चलो कोई बढ़िया नहीं। राउटर चाहिए तो राउटर यहाँ पर राउटर डॉट पोस्ट होगा और राउटर डॉट मेन्यू हटा देते हैं, बिकॉज हम चाह रहे हैं कि मेन्यू दोनों में कॉमन है, तो एक्सपोर्ट करते टाइम दोनों को मेन्यू लिख देंगे। कोई इशू यहाँ तक आपको, मुझे नहीं लगता कोई आपको इशू होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर्सन डॉट सर्वर पे आते हैं, सेम इसी तरह से जिस तरह से यहाँ पे किया था, तो const menu item routes is equal to require routes menu item R O U T S. चलो जी, बहुत बढ़िया। ऐप डॉट यूज़ करके हम लोग क्या करेंगे, मेन्यू और menu item routes, that's it, this is the best. अब सर्वर फाइल हमारा कितना छोटा हो गया, इसको ऐसा कर देते हैं ना छोटा सा वेलकम टू आवर होटल, ठीक है। चलो जी, बहुत बढ़िया, तो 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 डन, ठीक है। अब यहाँ तो कोई दिक्कत, अब पर्सन राउट्स बना लिया, menu routes, menu item routes बना लिया और दोनों को इस तरह से डिफाइन कर लिया ताकि हमारा जो मैनेज करना है राउट्स को वो आसान हो जाए हमारे लिए। अब इस पर आते हैं, अब इसको सर्च कर लेते हैं यार, मेन्यू के लिए भी कोई कोई इशू नहीं है। मेन्यू पे आए, मेन्यू इंटर, ये हमारा हो गया मेन्यू का काम, ठीक है। आपका काम क्या है, आपका काम नेक्स्ट जो मैं आपको टास्क दे रहा हूँ लिखते चलो, ठीक है। अभी तक जिस तरह से हमने पैरामीटराइज्ड पर्सन राउट्स बनाया था वर्क टाइप के लिए, आप पैरामीटराइज्ड मेन्यू आइटम बनाओगे किस चीज़ के लिए, आ, वो किस पे डिपेंड करेगा। सी अगर मैं आपको मेन्यू का आइटम दिखाऊं तो मेन्यू आइटम आपको डिपेंड करेगा इसमें टेस्ट पे, कि टेस्ट स्पाइसी है कि स्वीट है कि शावर है, आप इस पे डिफाइन करोगे। मतलब कि आप जो राउट्स बनाओगे वो ऐसा बनाओगे। सी मैं बता देता आपको, आपको ये फंक्शन बेसिकली कंप्लीट करना है। ये मैं हटा दे रहा यहाँ पे, कमेंट कर दे रहा, ये भी कमेंट कर दे रहा, एंड आपको ये चीज़ कंप्लीट करना है। मेन्यू तो नहीं, कोलोन व्हाट आई से टेस्ट, दैट्स इट। आपको इस टेस्ट के अकॉर्डिंग डिफाइन करना है, लिस्ट डिफाइन करना है कि कितने सावर आइटम हमारे पास अवेलेबल है, कितने स्वीट आइटम अवेलेबल है और कितने स्पाइसी आइटम अवेलेबल है। कोई दिक्कत यहाँ तक आपको? मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत यहाँ तक होना चाहिए, आप इसको आराम से कर लोगे। ये आपका टास्क है, मैं इसे भी हटा ही देता पूरा, आप इसको पूरा अच्छे से अपने से खुद से कंप्लीट करना, ठीक है। चलो जी, अब हम आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, जो कि काफ़ी आसान सा है यार, कोई टफ सा नहीं है। मैं पर्सन पे आता हूँ, इसको कट कर देता है सर्वर डॉट। अब देखो हमारा सर्वर डॉट फाइल से कोई मतलब नहीं रह गया, बिकॉज हम अब सारा राउट्स कहाँ मेंशन कर रहे हैं, पर्सन राउट्स में। जनरली लोग सर्वर फाइल को छेड़ना नहीं चाहते बिकॉज ये हमारा सबसे इंपॉर्टेंट फाइल है, राइट। डीबी का कनेक्शन यहाँ आ गया, बॉडी पार्सर यहाँ आ गया, हम राउट्स को कितने अच्छे तरह से मैनेज कर रहे हैं। अब सारा पर्सन राउट्स राउट्स में समझेंगे हम लोग। अब हम एक नया राउट्स बनाने जा रहे हैं, किस चीज़ के लिए, अपडेट ऑपरेशन के लिए। अब देखो अल्टीमेटली हम लोग को अब क्या करना है, किसी भी पर्सन के डेटा को अपडेट करना है। हो सकता है मैं प्रिंस की का रिकॉर्ड की बात करूं, जो कि एक रेस्टोरेंट में हो सकता है शेफ है, ठीक है। उसको हम लोग को चेंज करना है, उसका अपडेट करना है ईमेल आईडी या उसको मोबाइल नंबर अपडेट करना है। कोई इशू यहाँ तक? कोई इशू नहीं। तो अब हम लोग क्या करेंगे, अपडेट ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे। अब ध्यान रखना यहाँ पे, बस छोटी सी चीज़ है यार, हमारा अपडेट है, डिलीट है, फिर ख़त्म। अब अब देखो मैं आपको बस पेशेंस से था, सुन लो, एक बार में सुन लो, डेफिनेटली मैं इतना अच्छे से आपको समझाने वाला हूँ कि आपको ज़िंदगी भर याद हो जाएगा। अपडेट करने के लिए हमें दो चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है। पहला कि हमें कौन सा रिकॉर्ड अपडेट करना है, हमें ये पता होना चाहिए, और दूसरा एग्जैक्टली क्या अपडेट करना है, ठीक है। हमें कौन सा रिकॉर्ड को अपडेट करना है ये पता होना चाहिए, और एग्जैक्टली उस रिकॉर्ड में क्या अपडेट करना है, ये दो चीज़ पता होना चाहिए अपडेट के केस में। अब एक चीज़ याद रखो, हम लोग जब अपडेट करते हैं तो हम लोग मेथड जो है वो पुट यूज़ करते हैं, सेव करने के लिए पोस्ट यूज़ करते हैं, डेटा फेच करने के लिए GET यूज़ करते हैं। लेकिन अगर हम लोग को सेंड कर, मतलब डेटा अगर अपडेट करना है तो उसके हम लोग पुट यूज़ करेंगे या पैच यूज़ करेंगे। मैं आपको पुट यूज़ करके बता रहा हूँ, ठीक है। आप पैच भी यूज़ कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। अब मैं बात करता हूँ कि किसी भी रिकॉर्ड्स को, जो भी हमारा डॉक्यूमेंट बना हुआ है, पर्सन का छः सात डॉक्यूमेंट बना हुआ है यहाँ पे, अगर आप चेक करोगे MongoDB में, पीपल्स पे आते हैं, इसको अपडेट करते हैं तो आठ डॉक्यूमेंट्स हमारे पास प्रेजेंट है।
किसी भी डॉक्यूमेंट का जो यूनिक आइडेंटिफायर होता है वो क्या होता है, इसमें ऐसा क्या यूनिक है इस डॉक्यूमेंट के अंदर, सारे डॉक्यूमेंट्स के अंदर जो एक दूसरे से एकदम अलग है? आप बताओ, थोड़ा दिमाग लगाओ, मैंने अब आपको बता रखा है। वो है हमारा अंडरस्कोर आईडी। मतलब कि ये जो अंडरस्कोर आईडी है, इसको ऑब्जेक्ट आईडी कह लो या नॉर्मल आईडी कह लो, ये जो वैल्यू है हर डॉक्यूमेंट्स में ये यूनिक है। इस वैल्यू से, इस आईडी से हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि डेफिनेटली यही रिकॉर्ड है हमारा। ये इतना ध्यान रख लो, ये सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ। बहुत लोग इसको अंडरस्कोर आईडी बोलते हैं, बहुत लोग इसको ऑब्जेक्ट आईडी बोलते हैं, बहुत लोग इसको सिर्फ आईडी बोलते हैं। कुछ भी बोलो, बस ये समझ लो अगर कोई आईडी बोल रहा है किसी डॉक्यूमेंट का, तो ये हमारा जो बाय डिफ़ॉल्ट आईडी जो MongoDB प्रोवाइड करता है वो सबसे यूनिक है हमारे लिए। इस आईडी से हम लोग किसी भी डॉक्यूमेंट को पहचान सकते हैं कि ये डॉक्यूमेंट है। तो क्यों ना हम इस डॉक इस आईडी को यूज़ करें उस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट को पहचानने के लिए। यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं जी, कोई दिक्कत नहीं। एंड बट ऑब्वियस है, अगर हम लोग को पोस्ट करना है, मतलब कि what I am trying to say, हम लोग को डेटा अपडेट भी करना पड़ेगा, अपडेट करने के लिए डेटा देना भी पड़ेगा। तो जिस तरह से पोस्ट मेथड में हम लोग डेटा सेंड कर रहे थे, उसी तरह से अपडेट के केस में भी हम लोग डेटा सेंड करेंगे जो डेटा हम लोग को देना है, ठीक है। तो अपडेट थोड़ा सा टिपिकल लगता है क्योंकि इसमें दो क्राइटेरिया है, GET वाला भी क्राइटेरिया है, पोस्ट वाला भी क्राइटेरिया है। GET वाला क्राइटेरिया क्या, हम लोग को पहले वो डॉक्यूमेंट फाइंड करना पड़ेगा, वो भी यूनिक आइडेंटिफायर के थ्रू कि कौन सा उसमें यूनिक चीज़ है। सारे डॉक्यूमेंट्स में हमारा यूनिक क्या है, आईडी। वो आईडी से हम उस डॉक्यूमेंट को फाइंड करेंगे, फिर उस आईडी में क्या करेंगे, अपडेट करेंगे जो डेटा हम लोग को क्लाइंट भेज रहा होगा। तो मैं आपको करके बताता हूँ यहाँ पे कोड। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा राउटर डॉट पुट, ठीक है, एंड मैंने यहाँ पे बोला स्लैश कोलन आईडी। अब इस आईडी को अंडरस्कोर आईडी क्यों नहीं लिख रहे हैं आप बताओ, ऐसा हम लोग क्यों नहीं कर रहे हैं? तो ऐसा इसलिए नहीं कर रहे क्योंकि ये वेरिएबल है यार, ये पैरामीटर वेरिएबल है, आप इसको कुछ भी नाम दो कोई इशू नहीं पड़ने वाला। ट्राई एंड यहाँ पे आ गया कैच, ठीक है, ट्राई और कैच हमने लिख दिया। अब इसके अंदर हम लोग सारा काम करेंगे। तो मैंने क्या बोला, कॉन्स्ट, तो इस ये जो आईडी है इसको आप कुछ भी नाम दे सकते हो, आईडी, पी के, आईडी, कुछ भी यार, underscore ID, whatever you want to give. बस हम लोग का ये मन में है कि क्लाइंट जो आईडी भेजेगा ना, देखो क्लाइंट क्या भेजेगा, क्लाइंट आपको एक यूनिक आईडी भी भेजेगा यूआरएल में, जो आईडी क्या रिप्रेजेंट कर रहा होगा कि ये हमारा उस डॉक्यूमेंट का पर्टिकुलर आईडी है। उसको हम इस वेरिएबल के थ्रू ले रहे हैं। ये वेरिएबल का नाम कुछ भी हो सकता था, हो सकता था कि इसको हम पर्सन आईडी कह दें, ठीक है, पर्सन अंडरस्कोर आईडी कह दें, हो सकता है हम इसको कुछ भी कह दें, हो सकता है हम इसको प्रिंस कह दें यार, प्रिंस अंडरस्कोर आईडी कह दें, या सिर्फ प्रिंस कह दें। ये वेरिएबल है बस, ये हमारे मन में है कि वो आईडी कौन सा है, वो आईडी कौन सा है, वो आईडी MongoDB जो यूनिक आईडी प्रोवाइड कर रहा है वो है, ठीक है। तो कॉन्स्ट हमें पता है कि ये जो क्लाइंट है वो भेजेगा, ठीक है, तो ये हम मान के चल रही है पर्सन आईडी है, ठीक है, ये कहाँ से निकलेगा, request dot params dot I D. अब देखो आईडी तो मिल गया पर्सन का, अब हम चाह रहे हैं कि हम लोग को डेटा भी मिले, तो const updated person data is equal to क्या, रिक्वेस्ट डॉट बॉडी, ठीक है। ये हम लोग को रिक्वेस्ट डॉट बॉडी, जो भी बॉडी पार्सर क्या करता है, जो भी डेटा क्लाइंट भेज रहा है उसको रिक्वेस्ट डॉट बॉडी में सेव करता है। और इस केस में क्या है कि वो वही डेटा भेजेगा जो डेटा वो किसी पर्सन के अंदर, उस पर्सन के अंदर जिसका आईडी क्या है ये, जो कि क्लाइंट भी खुद भी भेजेगा। और वो क्लाइंट जो आईडी भेजेगा वो पैरामीटर के थ्रू भेजेगा, और जो डेटा वो भेजेगा वो बॉडी में जेसन के थ्रू भेजेगा, ठीक है। आप बोलोगे कि क्या हम इस आईडी को बॉडी में जेसन की तरह नहीं भेज सकते थे? हाँ भेज सकते थे, कोई इशू नहीं। बट जो प्रिफरेबल वे है वो जनरली क्या होता है कि हम लोग आईडी को भेजते हैं पैरामीटर के थ्रू, उस डॉक्यूमेंट का आईडी को भेजते हैं पैरामीटर के थ्रू, और जो बॉडी में हम लोग और जो डेटा अपडेट करना रहता है उसको हम लोग भेजते हैं बॉडी के थ्रू, ठीक है। चलो जी, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब आते हैं नेक्स्ट स्टेप। नेक्स्ट स्टेप क्या है, const response is equal to person dot. अब हमारे पास MongoDB में एक ऑलरेडी प्री डिफाइंड फंक्शन होता है जिसको हम लोग कहते हैं find by ID and update. इसका मतलब कि जो पहला पैरामीटर, देखो नाम से पता चल रहा है कि फाइंड बाय आईडी, पहले आईडी के थ्रू हम लोग फाइंड करेंगे। अब वो आईडी क्या है इस केस में, पर जो हम लोग जो मान के चल रहे हैं वो है ऑब्जेक्ट आईडी, ठीक है। वो ऑब्जेक्ट आईडी हम लोग पहला पैरामीटर पास करेंगे और दूसरा जो डेटा पास करेंगे, जो डेटा हम लोग को अपडेट करना है। यहाँ अवेट में एरर आ रहा है क्योंकि हम लोग यहाँ पे असिंक पास करना पड़ेगा। कोई इशू यहाँ था, कोई इशू नहीं। अब यहाँ पर हम लोग पैरामीटर पास कर सकते हैं। पैरामीटर क्या पास कर सकते हैं, सी रिस्पॉन्स हम लोग कैसा चाहते हैं। अब देखो इस रिकॉर्ड का दो वर्जन हो सकता है, पहला अपडेट होने के पहले और दूसरा अपडेट होने के बाद, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे चाह रहे हैं, देखिए मैंने यहाँ पे दो आपको यहाँ पे पैरामीटर पास कर रखा, मैं दोनों पैरामीटर यहाँ पेस्ट करता, अब बताता किसी। पहला हमने पास किया न्यू, न्यू पैरामीटर हमने ट्रू पास किया, मतलब कि देखो जिस तरह से कैसे हम लोग सेव होने के बाद हम लोग को एज अ रिस्पॉन्स पर्सन का डेटा मिल जाता था रिस्पॉन्स के अंदर, उसी तरह सेव होने के बाद अपडेट होने के बाद हम लोग को डेटा मिलेगा रिस्पॉन्स में उस पर्सन का, उस डॉक्यूमेंट का। अपडेट होने के बाद या अपडेट होने के पहले उसका दो वर्जन होता है। हमने यहाँ पे न्यू में पास किया ट्रू, इसका मतलब कि जो अपडेटेड डॉक्यूमेंट है, अपडेट होने के बाद जो डॉक्यूमेंट बनेगा वो एज ए रिस्पॉन्स उसको अपडेट करेगा। और दूसरा रन वैलिडेटर्स ट्रू, मतलब कि ये मॉन्गूज में जो हमने वैलिडेशन लगा रखे हैं ना पर्सन के अंदर, सी कि ये रिक्वायर्ड होना चाहिए, ये वर्क ये होना चाहिए एंड ऑल एंड ऑल, ये सारी वैलिडेशंस को वो खुद से चेक कर लेगा। ये दो चीज़ें हम लोग पास कर रहे हैं कि वैलिडेटर भी रन हो जाना चाहिए सेव हो अपडेट होने से पहले, और अपडेट होने के जब अपडेट हो जाएगा तो जो अपडेट होने के बाद जो नया डॉक्यूमेंट बन के आएगा उस डॉक्यूमेंट को हम लोग एज ए रिस्पॉन्स सेंड करेंगे। कोई दिक्कत यहाँ तक? चलो अब नेक्स्ट स्टेप क्या है, अब तो सिंपल है यार, कंसोल डॉट लॉग हम लोग कर देते हैं data updated and response dot status two hundred response, catch में कुछ नहीं करना होता है, कॉपी करना होता है एंड यहाँ पे पेस्ट कर देना होता है। कोई इशू यहाँ तक आपको आई होप नहीं हुआ होगा। अब रन करने से पहले देख लेता मैंने कुछ छोड़ा तो नहीं। अच्छा मैंने यहाँ पे एक कंडीशन यहाँ पे और ऐड कर रखा है, इसको मैं कॉपी करता पेस्ट करता, ये बताता कि एग्जैक्टली ये है क्या। सी जैसे कि ये जो अपडेटेड पर्सन है, जैसे कि सी ये रिस्पॉन्स है, अगर लेट सपोज रिस्पॉन्स हमारे पास नल आया, मतलब कुछ भी नहीं आया, ठीक है। देखो तीन केसेस बनते हैं यहाँ पे, तीन केसेस क्या बनते हैं। पहला केस बनता है कि सक्सेस हो गया, अपडेट हो गया, तो ठीक है सक्सेस हो गया तो आपको सक्सेस में नया पर्सन का डेटा मिल जाएगा। दूसरा केस क्या बनता है कि फेल हो गया, जैसे ही फेल हुआ तो वो कैच ब्लॉक में जाएगा और कैच ब्लॉक में आपको सारा एरर मिल जाएगा और उसके अकॉर्डिंग रिस्पॉन्स में मिल जाएगा। दूसरा हो सकता है ये जो आईडी बंदा भेज रहा है वो आईडी ही दूसरा है, मतलब कि वो ऑब्जेक्ट आईडी एक्चुअली में उस ऑब्जेक्ट आईडी पे अल्टीमेटली ये क्या करेगा, पहले ऑब्जेक्ट आईडी से फाइंड करेगा कि कौन सा डॉक्यूमेंट है, राइट। हो सकता है ये जो पर्सन आईडी है वो पर्सन आईडी से कोई डॉक्यूमेंट प्रेजेंट ही ना हो, तो इस केस में वो कुछ भी रिटर्न नहीं कर पाएगा। तो यहाँ पे लेट सपोज रिस्पॉन्स अगर कुछ भी नहीं आता है तो फोर नॉट फोर क्या बताता है, फोर जीरो फोर, उसको फोर नॉट फोर पढ़ते हैं हम लोग, मतलब कि नॉट फाउंड। तो हम लोग लिख देंगे, रिटर्न कर देंगे पर्सन नॉट फाउंड, ठीक है। तो ये हुआ कंप्लीट एक अच्छा सा स्ट्रक्चर कोड अपडेट मेथड का, जिसमें हमने यूज़ क्या किया है, पुट। तो मैं यहाँ पे आता हूँ, कंपस पे आ, इस पे आया, मैंने यहाँ स्लैश किया, पर्सन किया, मेथड क्या चेंज करूँगा, put and person slash, slash तो रहेगा। अब हम लोग को आईडी चाहिए कि किसका अपडेट करना है, तो पहले मैंने क्या बोला कि पर्सन मेथड का डिटेल निकाल लेते हैं। लेट सपोज ये एलिस है, इसका ऑब्जेक्ट आईडी ये है, ठीक है, अंडर स्कोर आईडी देखो यहाँ ऑब्जेक्ट आईडी ये है, इस आईडी को मैं चेंज करना चाह रहा, इस आईडी का डेटा को चेंज करना चाह रहा, तो मैंने यहाँ पे ऑब्जेक्ट आईडी पास कर दिया एज ए पैरामीटर। अब हम लोग को डेटा भी भेजना पड़ेगा कि हम अपडेट एक्चुअली में क्या करना चाह रहे हैं, तो उसके लिए बॉडी में जाएंगे, रॉ में जाएंगे या जेसन पे जाएंगे, और लेट सपोज हम उसका नाम चेंज करना चाह रहे हैं, तो मैंने यहाँ नाम में डाल दिया नेम, और इसका नाम क्या कर देंगे, इसका नाम अभी क्या है, एलिस, ठीक है। तो मैं एलिस को कर देता, आ, ऐसा सुनने में बड़ा वियर्ड लग रहा है, बट एलिस अग्रवाल, कोई कोई मैच नहीं है इसका, बट मैं चेंज करके देखना चाह रहा। डेटाबेस में चेक करो अभी क्या है, एलिस, ठीक है। अब मैं यहाँ आया, मैंने इसको हिट किया, जैसे मैंने हिट को हिट किया ये अपडेट हो गया और अपडेटेड डॉक्यूमेंट मिला है। उस अपडेटेड डॉक्यूमेंट में देखो नाम देखो एलिस अग्रवाल, मैं यहाँ पर जाता इसको रिफ्रेश करता तो ये हो गया एलिस अग्रवाल। समझ में आया कैसे अपडेट हुआ? जब कंसोल भी चेक करोगे देखो डेटा फेच, ठीक है, डेटा फेच हो गया और डेटा अपडेट हो गया। डेटा अपडेटेड, डेटा फेच तो तब आया जब हमने यहाँ पे फेच किया था यार मेन्यू स्लैश पर्सन पे, डेटा फेच अभी रन हुआ जब ये जैसे ही हमारा ये रन कर गया, ठीक है। लेट सपोज हम क्या करते हैं, आ, हमने बोला कि एक काम करो, मैं ऐसा ऑब्जेक्ट आईडी फाइंड करो जो कि इनवैलिड हो, जो कि आ, मतलब कि उस इस ऑब्जेक्ट आईडी से हमें डॉक्यूमेंट मिले ही ना। तो मैंने बोला कि क्यों ना इस ऑब्जेक्ट आईडी को चेंज करके लास्ट में कुछ भी चेंज कर दो, इस ऑब्जेक्ट आईडी पे कोई डेटा नहीं मिलेगा। इंटर किया तो आपको मिला पर्सन नॉट फाउंड. समझ में आया क्यों? क्योंकि ये ऑब्जेक्ट आईडी रैंडम है, इस ऑब्जेक्ट आईडी पे कोई भी डेटा प्रेजेंट है ही नहीं। जब इस ऑब्जेक्ट आईडी पे कोई डेटा ही प्रेजेंट नहीं है तो वो क्या करेगा, उसको डेटा मिलेगा ही नहीं, उसको रिकॉर्ड, उसको जब डॉक्यूमेंट मिलेगा नहीं तो अपडेट किसको करेगा। तो हम लोग यहाँ पर रिटर्न कर देंगे पर्सन नॉट फाउंड. समझ में आया अपडेट मेथड क्या कर रहे थे? तो बहुत सिंपल था यार। अब हम लोग नेक्स्ट पे आते हैं डिलीट ऑपरेशन। डिलीट ऑपरेशन में भी सेम थिंग है यार। हम लोग डिलीट मेथड क्या करेंगे, किसी भी रिकॉर्ड को डिलीट करेंगे। अब किसी भी रिकॉर्ड को डिलीट करने के लिए हमें बस एक ही चीज़ चाहिए, वो रिकॉर्ड। हमें ना अपडेट करना, ना ऐड करना, ना रीड करना है, बस उसे डिलीट कर देना। और कोई भी रिकॉर्ड का जो यूनिक आइडेंटिफायर होता है वो क्या होता है, ऑब्जेक्ट आईडी, ठीक है। तो सेम हम लोग क्लाइंट से ऐसा एक्सपेक्ट करेंगे कि वो Delete method के थ्रू हम लोग को पैरामीटर में ऑब्जेक्ट आईडी देगा और हम लोग उसको डिलीट कर देंगे। तो सिंपल है यार, हम लोग यहाँ बनाते हैं again router dot delete, router dot delete, ठीक है, स्लैश कॉलोन आईडी, फिर यहाँ पे करेंगे असिंक, असिंक कर देते हैं क्योंकि हो सकता है टाइम लग जाए, तो रिस्पॉन्स रिक्वेस्ट डॉट रिस्पॉन्स, ठीक है, एंड इंटर किया, ट्राई कैच, तो ट्राई, तो कितना आसान हो गया अब हम हम हमारे लिए किसी भी एंड पॉइंट को लिखना, आप खुद भी लिख पा रहे होगे। तो रिक्वेस्ट तो पर्सन का आईडी मैं यहाँ से कॉपी किया, मैंने यहाँ पे पेस्ट किया, ठीक है। सी अब हम लोग चाह रहे हैं इसको डिलीट करना, ठीक है। तो मैंने लेट्स सपोज डिलीट करने के बाद कुछ ना कुछ रिस्पॉन्स सेंड हो रहा होगा, तो मैंने यहाँ पे डाल दिया रिस्पॉन्स, ठीक है, response is equal to await person dot, एक यूनिक, एक यहाँ पे फंक्शन ऑलरेडी MongoDB में बना बनाया, find by ID and remove, मतलब कि उस आईडी के थ्रू हम लोग फाइंड करेंगे, उसको रिमूव कर देंगे, और इसमें अंदर से पास करेंगे क्या, पर्सन आईडी, दैट्स इट। अब लेट सपोज हो सकता है हो सकता है कि उसको आईडी मिले ही ना, तो सेम यार यहाँ पे इसको ये वाला सेम कोड यहाँ कॉपी कर देंगे, हो सकता है रिस्पॉन्स नल आए तो पर्सन नॉट फाउंड, एल्स अगर आ जाता है तो यहाँ पे हम लोग करेंगे व्हाट कि डेटा डिलीटेड, एंड रिस्पॉन्स में हम लोग क्या करते हैं, मैसेज पास कर रहे हैं व्हाट कि person deleted successfully, that's it, ठीक है। और एरर में तो हम जान ही रहे हैं क्या करना है, इसको कॉपी करना है और यहाँ पे पेस्ट कर देना। ये तब होता है जब हो सकता है किसी कारणवश यहाँ पे कुछ ना कुछ एरर आ जाए, कुछ ब्रेक हो जाए, तो ऑटोमेटिक वो कैच ब्लॉक में जाएगा, एरर प्रिंट कर देगा और आपको एज अ रिस्पॉन्स एरर भी सेंड कर देगा, बोल देगा कि इंटरनल सर्वर एरर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ गया। चलो जी, अब हम आते हैं इस एलिस अग्रवाल को थोड़ा डिलीट कर देते हैं। तो इसके लिए कुछ नहीं करना है यार, कॉपी करना है, यहाँ पे आना है, पेस्ट करना है, यहाँ पे आएगा डिलीट मेथड और एलिस का जो ऑब्जेक्ट आईडी है ये है, इस पर इसको पेस्ट करेंगे, इंटर, तो पर्सन डिलीटेड सक्सेसफुली। तो अभी हमारे पास क्या है, आठ रिकॉर्ड है। अब देखना एलिस अग्रवाल डिलीट हो जाएगा, तो डिलीट हो गया, डिलीट हो गया, सात रिकॉर्ड बचा सिर्फ, तो ये हमारा पूरा का पूरा हैंडलिंग हो गया। चलो जी, तो इस तरह से हम लोग किसी भी क्रड ऑपरेशन को, अब आप इतने लायक हो चुके हो कि किसी भी क्रड ऑपरेशन को ईजिली अप्लाई कर सकते हो, चाहे वो उसको रीड करो, डिलीट करो, अपडेट करो। मैंने सारे आपको प्रॉज एंड कॉन्स, आपको सारे तरीका बता दिया, कैसे किसी कोड को हैंडल करते हैं, कैसे किसी कोड को राउटर के थ्रू मैनेज करते हैं, कैसे सर्वर फाइल रन करते हैं, ऑल दिस थिंग्स, कैसे पोस्टमैन रन करते हैं, एवरीथिंग यार। अब आप लिटरली एक नूब से बहुत बढ़िया node js डेवलपर बन चुके हो। ट्रस्ट मी गाइस, जिन लोगों ने पूरे कोर्स को अच्छे से फॉलो किया होगा, आपको कभी भी लाइफ में नोड में प्रॉब्लम नहीं आएगा। इनफैक्ट आपको जितने भी डाउट आप मेरे से लगातार पूछते चलो, मैं ये गारंटी के साथ कह सकता हूँ, जिन लोगों ने अच्छे से किया होगा ना, उनको इतना कॉन्फिडेंस आ चुका होगा नोड में कि अब लगेगा कि कोई भी प्रोजेक्ट आ जाए, कुछ भी आ जाए, मैं कर ले जाऊँगा। क्यों? अभी आपका इसमें टास्क थोड़ा सा ये, जो सारा चीज़ मैंने करड आपका जो मेन्यू के पर्सन के लिए बनाया, वो आपको सेम मेन्यू के लिए बनाना है, ठीक है। और आई होप आप कर लोगे। ऑल्दो ये आपका नोड का लास्ट लेक्चर है, नेक्स्ट लेक्चर हम लोग कुछ नया और इनोवेटिव सीखेंगे, एंड आपको ये लास्ट होमवर्क मिलने वाला है इस लेक्चर के अकॉर्डिंग, ठीक है। उसके बाद आपको नेक्स्ट लेक्चर के लिए कोई होमवर्क नहीं मिलेगा।
सच कह रहा हूँ दोस्त, प्लीज़ करके बात मान के करो यार। अगर आपने इसको अच्छे से किया होगा ना तो मैं गारंटी दे रहा हूँ आपको कोई भी इंटरव्यू में बेसिक Node.js हो, एडवांस Node.js आप इजीली क्रैक कर लोगे। ऑल्दो development एक ऐसा लाइफ साइकिल है जो उसका लर्निंग कभी एंड नहीं हो सकता, ठीक है, बट दिस इज़ समथिंग जो आपका लाइफ बदल सकता है अगर आपने थॉरोली अच्छे से होमवर्क भी, क्लास वर्क भी अच्छे से फॉलो किया होगा तो। तो प्लीज़ कमेंट करके बताना, डाउट है कुछ भी है वट एवर यार, आप प्लीज़ मुझसे पूछो, मैं बैठा हूँ आपकी हेल्प करने के लिए। Thanks a lot. अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ कमेंट करके बताना, सपोर्ट करो, लोगों के साथ शेयर करो कि ये कोर्स कितना अच्छा है, कितना वैल्यूएबल है आपके लिए, कितना आप अच्छे से लिंक्डइन पे शेयर करो, पोस्ट करो, टैग करो यार। दिस इज़ समथिंग जो मैं आपसे इतना उम्मीद करता हूँ कि आप मुझे इतना सपोर्ट करोगे, ठीक है। सच में मुझे काफ़ी मज़ा आया पूरा का पूरा ये कोर्स कंप्लीट करवा कर, और आप भी बताना कि आपको कितना अच्छा लगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, सायोनारा।